Hello guys, this is Bhushan Gayakwad again. आप सभी का स्वागत है फिर एक बार इस नए वीडियो लेक्चर में। दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक animal breeding के बारे में, ठीक है। तो बेसिकली हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं वो है enhancement of food production, और इसमें हमें देखना है कि किस तरीके से better quality of food, better quantity of food हम ह्यूमन वेलफेयर के लिए प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हमने अभी तक जो चैप्टर पढ़ा है उसमें हमने देखा है किस तरीके से प्लांट की प्रोडक्टिविटी को हम बढ़ा सकते हैं और किस तरीके से प्लांट की प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करके हम अपनी फूड रिक्वायरमेंट को कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। अब हम animal breeding के बारे में पढ़ने वाले हैं अभी, ठीक है। तो बेसिकली animal breeding हम देखते हैं कि हमारा फूड सोर्स एनिमल भी एक बहुत ही मेजर फूड सोर्स हमारे लिए कंट्रीब्यूट करते हैं, ठीक है। मतलब हमारे सोसाइटी में बहुत सारे जो लोग होते हैं वो नॉन वेजिटेरियंस होते हैं, मतलब बेसिकली वो एनिमल फूड हैबिट्स पे डिपेंड करते हैं, ठीक है। अब एनिमल्स की भी अगर हमें फूड क्वांटिटी, फूड क्वालिटी अगर बढ़ानी है, ठीक है, एनिमल सिर्फ ही सिर्फ मीट के लिए ही यूज़ नहीं किए जाते, बल्कि एनिमल से हमें बहुत सारे प्रोडक्ट भी मिलते हैं, जैसे कि हमको मिल्क मिलता है, हमको हनी मिलता है, हमको वूल मिलता है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स भी हमको एनिमल से मिलते हैं। तो अगर हमें एक अच्छी एनिमल ब्रीड डेवलप करनी है, ठीक है, अगर हमारे पास ऐसी एनिमल की वैरायटी होगी जिसका प्रोडक्टिविटी अच्छा होगा, ठीक है, जिसका मीट प्रोडक्टिंग क्वालिटी अच्छा होगा, तो ऐसे में हमारे लिए वो फायदे का सौदा हो सकता है, ठीक है। तो अभी हमें इस लेक्चर में वही देखना है कि animal breeding को करके, animal breeding को यूटिलाइज करके हम किस तरीके से हाई क्वालिटी की एनिमल ब्रीड प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। तो एनिमल ब्रीड्स को और ज़्यादा एनहांस करने के लिए animal breeding ये टेक्निक जो है वो यूज़ की जाती है, ठीक है। तो बेसिकली ब्रीडिंग क्या होती है, पहले तो हम यहाँ पे एक एक चीज़ जो यहाँ पे थ्योरी में समझाई गई है उसको समझते हैं और फिर डिटेल में आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बोलते हैं ब्रीडिंग क्या होती है, what is breeding, ठीक है। Breeding of animal is an important aspect of animal husbandry. Animal husbandry का एक सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है animal breeding, यानी दो सुपेरियर वैरायटी को क्रॉस करके एक ऐसी वैरायटी बनाना जिसमें हमें दोनों ही वैरायटी, दोनों ही पेरेंट के कैरेक्टर मिल जाए। फॉर एग्जाम्पल हम बोलते हैं कि एक काऊ है जो बहुत ज़्यादा मिल्क प्रोडक्शन करती है, एक काऊ बहुत ज़्यादा मिल्क प्रोडक्शन करती है, हाई मिल्क प्रोड्यूसिंग काऊ है ये, ठीक है, हाई मिल्क प्रोड्यूसिंग काऊ है। अब ऐसे काऊ को अगर हम एक नॉर्मल से बुल के साथ क्रॉस करेंगे, एक नॉर्मल से बुल के साथ जिसमें कोई जान भी नहीं है, तो ऐसे में जो ऑफस्प्रिंग आएगा उसमें हो सकता है कि थोड़ी क्वालिटी जो है मिल्क की कम हो जाए, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि high high milk producing cow को, ठीक है, हाई मिल्क प्रोड्यूसिंग काऊ को हम एक सुपेरियर बुल के साथ क्रॉस करते हैं। कैसे बुल के साथ? सुपेरियर बुल के साथ। सुपेरियर बुल यानी जिसका मस्कुलर स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है और उसके जेनेटिक्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, तो सुपेरियर बुल्स के साथ हम इसको क्रॉस करेंगे, ठीक है। तो जब हम high yield, high milk producing cow को सुपेरियर बुल के साथ क्रॉस करेंगे तो हमारे पास एक ऐसा ऑफस्प्रिंग आएगा जिस ऑफस्प्रिंग में हमें बहुत ज़्यादा मिल्क वेराइटी, मिल्क प्रोडक्शन हमको मिलेगा और इसकी मस्कुलर स्ट्रक्चर भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होगा। देखो, जब किसी एनिमल के जेनेटिक्स स्ट्रांग होते हैं तो उसका प्रोडक्टिविटी रेट भी ऑब्वियसली स्ट्रांग होता है, ठीक है। तो ये ऑफस्प्रिंग हमें, अगर ये काऊ होती है, अगर ये काऊ होती है तो ये हाई मिल्क प्रोडक्टिविटी हमको देगी, ठीक है, अगर ये काऊ होती है तो हाई मिल्क देगी। अगर ये मान लेते हैं बुल होता है, if it is a bull, ठीक है, अगर ये बुल होता है तो इसमें भी हमें सुपेरियर जीन्स हमको मिलेंगे, ठीक है, सुपेरियर जेनेटिक्स, ठीक है, सुपेरियर जेनेटिक्स हमको मिलेंगे जिसको हम आगे यूज कर सकते हैं अदर काऊ के साथ क्रॉस करने के लिए, ठीक है, ठीक है। तो सुपेरियर जेनेटिक्स, सुपेरियर मस्कुलेचर हमें मिलेगा, ठीक है। तो ये सारे फायदे इसके होते हैं। दैट इज हम ब्रीडिंग इस तरीके से करते हैं कि दो सुपेरियर वेराइटीज को सिलेक्ट करके एक ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करते हैं जिसमें दोनों ही पेरेंट के सुपेरियर कैरेक्टरिस्टिक प्रेजेंट होंगे, ठीक है। देखो तो यहाँ पे बोला है कि ब्रीडिंग animal husbandry का बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, ठीक है। Animal breeding aims at increasing yield of animal and improving the desirable qualities of the product. देखो तो दो चीजें यहाँ पे हमको चाहिए। animal breeding हम कर रहे हैं तो हमारे फायदे के लिए कर रहे हैं। हमारा फायदा इसमें क्या है कि हमें पहले तो इंक्रीजिंग यील्ड मिलेगी एनिमल की। एनिमल की अगर हम उसको मीट के लिए प्रोड्यूस कर रहे हैं तो हमें बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिविटी मिलेगी, ठीक है। दूसरा, अगर हम उसको प्रोडक्ट के लिए, जैसे कि हम काऊ को मिल्क के लिए यूज़ कर रहे हैं, हनी बीज को हनी के लिए यूज़ कर रहे हैं, तो अगर हमें अच्छा प्रोडक्टिविटी चाहिए तो हमें क्या करना पड़ेगा, दैट इज अच्छे क्वालिटी की ब्रीड्स को सिलेक्ट करके क्रॉस करवाना पड़ेगा। मतलब हमें एक डिजायरेबल क्वालिटी का प्रोडक्ट उनसे मिल सकता है। तो दो चीज़ें हम यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं। एक तो हमें animal husbandry में एक हाई यील्डिंग प्रोडक्टिविटी मिल सकती है, दूसरा उनके प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत ज़्यादा हाई फाई मिल सकती है, ठीक है। अब ब्रीड क्या होता है, पहले तो हम ब्रीड को समझते हैं। हम बोलते हैं काऊ की ब्रीड है अलग अलग, डॉग्स की ब्रीड है अलग अलग। तो what is breed basically, breed होता क्या है उसके बारे में हम थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं। तो बेसिकली ब्रीड क्या होता है, a group of animal related by a descent, ठीक है। देखो यहाँ पे बोला है कि ये ग्रुप्स ऑफ एनिमल होते हैं जो कि रिलेटेड होते हैं by descent and similar in host character like general appearance, feature, size and configuration. जैसे कि अगर हम एक डॉग की ब्रीड का एग्जांपल ले लेते हैं, हम बोलते हैं जर्मन शेफर्ड, सबने देखा है जर्मन शेफर्ड को। तो डॉग का ब्रीड का ये एक एग्जांपल है जर्मन शेफर्ड। हम बोलेंगे कि ये ब्रीड है, ब्रीड है मतलब सारे के सारे जर्मन शेफर्ड हमें एक जैसे दिखते हैं और हम मानते हैं कि उनके जो एंसेस्टर होंगे वो कॉमन होंगे, वो सेम होंगे, ठीक है, मतलब वो सेम डिसेंट से आ रहे होंगे, ठीक है, it is a descent of same generation, ठीक है। मान लेते हैं पहले एक डॉग की वेराइटी होगी, इसी डॉग की वेराइटी से बहुत सारे आगे ऑफस्प्रिंग आए और इन सारे ऑफस्प्रिंग से जर्मन शेफर्ड आए, ठीक है। तो इन सारे ऑफस्प्रिंग से जर्मन शेफर्ड आए, ठीक है, जर्मन शेफर्ड आए, ठीक है। तो हम बोल रहे हैं कि ये जर्मन शेफर्ड जितने भी ए बी सी डी ये जितनी भी वेराइटीज़ है, ये सारी की सारी वेराइटी एक ही कॉमन एंसेस्टर यानी एक ही ओरिजिन से वो डिसेंड आउट हुई है, ठीक है। तो हमने बोला कि सारे के सारे सेम डिसेंट से बिलोंग करते हैं। दूसरा उनमें सारे कैरेक्टर सेम होते हैं जनरली, जैसे जनरल बॉडी अपीयरेंस, देखो सारे जर्मन शेफर्ड का स्ट्रक्चर सेम होता है, सारे बॉडी फीचर्स सेम होते हैं, ठीक है, साइज सेम होता है, कॉन्फ़िगरेशंस सेम होते हैं, बॉडी के फीचर्स सेम होते हैं, ठीक है। तो ऐसे हम एक ब्रीड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जैसे काऊ की ब्रीड की अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं तो काऊ की ब्रीड कौन कौन सी होती है, सिंधी होती है काऊ की ब्रीड, ठीक है, सहीवाल होती है, सहीवाल, ठीक है, और कौन सी होती है, गिर होती है एक काऊ की ब्रीड, ठीक है, एक होती है दैट इज जर्सी होती है, जर्सी जो कि हम देखते हैं कि एक्सॉटिक ब्रीड है, बाहर से लाई गई है। एक हॉलस्टीन होती है, हॉलस्टीन। तो ऐसी कुछ ये काऊ की ब्रीड हो गई, ठीक है। तो ये काऊ की ब्रीड हो गई। अगर हम बफेलो की ब्रीड की बात करनी चाहे तो बफेलो की भी होती है, मेहसाना, मुर्राहा, जाफराबादी, ये बफेलो की ब्रीड्स है, ठीक है। तो ब्रीड्स क्या होती है, ब्रीड एक ऐसे ग्रुप ऑफ एनिमल होते हैं जिनका body feature, body characteristic, configuration सब कुछ सिमिलर होता है और वो सेम एंसेस्टर से बिलोंग करते हैं, मतलब एक उनके एंसेस्टर बहुत ज़्यादा कॉमन होते हैं सभी के, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं animal breeding is done for getting improved breed. देखो animal breeding को किया जाता है, animal breeding यानी हम आर्टिफिशियल क्रॉसिंग कर रहे हैं, ठीक है, सिलेक्टिव क्रॉसिंग कर रहे हैं, सिलेक्टेड सुपीरियर बुल को सिलेक्टेड सुपीरियर फीमेल के साथ क्रॉस कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या क्यों किया जाता है, it is done for getting improved breed with a desirable quality. तो हमें एक ऐसी ब्रीड मिलेगी जिसमें हमारी डिजायरेबल क्वालिटी होगी। जैसे मैंने आपको ऊपर एग्जाम्पल में समझाया कि हम ए वाला जो एनिमल ले रहे हैं वो भी सुपेरियर है और बी वाला जो एनिमल ले रहे हैं वो भी सुपेरियर है। दोनों सुपेरियर एनिमल में अपने अपने कुछ खास कैरेक्टरिस्टिक है। इसमें हम बोल रहे हैं मान लो हाई मिल्क प्रोडक्टिविटी है, हाँ, और इसमें हम मान लेते हैं कि इसके जेनेटिक्स, इसका मस्कुलर स्ट्रक्चर बहुत स्ट्रांग है, स्ट्रांग कैरेक्टर है, ठीक है। तो ये दोनों को हम क्या कर रहे हैं, क्रॉस कर रहे हैं, तो हमें जो सी वेराइटी मिल रही है इसमें ए के भी कैरेक्टर है, इसमें बी के भी कैरेक्टर है, मतलब ये बहुत ज़्यादा सुपेरियर वेराइटी है, ठीक है। इसमें हमें क्वालिटी बहुत ज़्यादा मिल रही है, ठीक है। तो हम animal breeding इसीलिए करते हैं ताकि हमें डिजायरेबल क्वालिटीज़ के प्रोडक्ट मिल सके, इंप्रूव्ड वेराइटी मिल सके, ठीक है। Next, product and to increase yield of animal. देखो इंक्रीज प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी और एनिमल की यील्ड इंक्रीज होगी, इसीलिए हम animal breeding करते हैं। तो ये हमारे मेन ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, ऑब्जेक्टिव या एम्स। अगर आपको क्वेश्चन आता है why we do animal breeding, तो animal breeding के एम्स क्या क्या है, animal breeding हम क्यों करते हैं, व्हाट आर द इंपॉर्टेंस, तो animal breeding के यही इंपॉर्टेंस है कि हमें इंप्रूव्ड ब्रीड मिले, डिजायरेबल क्वालिटीज ऑफ कैरेक्टर्स मिले, प्रोडक्ट मिले, ठीक है, और हाई यील्ड मिले एनिमल्स की, इंक्रीजिंग यील्ड मिले, ठीक है। तो ये हमारे एम्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं डिजायरेबल कैरेक्टर सच एज, कौन से वो डिजायरेबल कैरेक्टर होते हैं जो हमें चाहिए होते हैं। तो हाई प्रोडक्शन ऑफ मिल्क हम बोल सकते हैं, ठीक है, क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट बोल सकते हैं, मिल्क में कितना विटामिन कितना प्रोटीन है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर सकते हैं quality of meat and maximum yield. देखो मीट की क्वालिटी की बात हम कर सकते हैं, मांस की क्वालिटी की बात, ठीक है। यील्डिंग ऑफ एग्स, कितना एग्स प्रोडक्शन हो रहा है पर ईयर, ठीक है। इसके अलावा ये सारे जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं इनको हम बोल सकते हैं कि ये हमारे डिजायरेबल कैरेक्टर होते हैं एनिमल से, ये सारे कैरेक्टर हमें चाहिए, ठीक है। अच्छा खासा मिल्क प्रोडक्शन चाहिए, अगर हम बात करते हैं शिप्स की तो अच्छा खासा हमें वूल प्रोडक्शन चाहिए, अगर हम गोट्स की बात करते हैं तो अच्छा खासा मीट प्रोडक्शन चाहिए, ठीक है। अगर हम पिग्स की बात करते हैं तो पिग्स, पिग्स से भी बहुत अच्छा खासा मीट प्रोडक्शन चाहिए होता है, ठीक है। अदर कंट्रीज में पिग्स को as a source of फूड यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो अच्छा खासा मीट प्रोडक्शन चाहिए होता है। पाउल्ट्री की अगर हम बात करते हैं जैसे हेंस की वगैरह, मुर्गियों की, तो हमें अच्छा खासा एग प्रोडक्शन चाहिए होता है। तो ये सारा अगर यील्ड हमें अच्छे क्वांटिटी में मिलता है, मतलब हमारा ब्रीडिंग जो है वो सक्सेसफुल है। ये जो हमारा ब्रीडिंग है ये हम मान सकते हैं कि ये सक्सेसफुल ब्रीडिंग है, ठीक है। अब एक नेक्स्ट हम बात करते हैं find out can you tell में दिया है, find out the name of common breed in cattle and poultry in the farms found in your area. तो आपको आपके एरिया में जो पोल्ट्री फार्म होंगे या आपके एरिया में जो कैटल फार्म होंगे, ठीक है, तो गाय के तबेले, भैंसों के तबेले या पोल्ट्री फार्म होंगे, तो वहाँ पे कौन सी कॉमनली यूज्ड ब्रीड, कौन सी ब्रीड सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है, वो आपको थोड़ा सा रिसर्च करना है, ठीक है। जैसे काऊ की कुछ ब्रीड तो मैंने बता दी, सिंधी, सहीवाल, गीर, जा, आ, उसके अलावा हमने बोला दैट इज़ कौन सी होती है एक आ, जर्सी, ठीक है, ये सारी काऊ की ब्रीड्स है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम पाल्ट्री की ब्रीड के भी बारे में अगर पढ़ते हैं तो पाल्ट्री में लेगहॉर्न एक ब्रीड होती है जो कि एग ले करती है, ठीक है। इसके अलावा ब्रॉयलर्स हम देखते हैं, ब्रॉयलर्स में लेगहॉर्न ही होता है जो ज़्यादातर एग ले करता है, ठीक है। उसके बाद कड़कनाथ होता है, उसके बाद और भी ब्रीड्स होते हैं जो कि पाल्ट्री की होती है। आप देखो आपके एरिया में कौन सी है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं breeding can be of two main types. अब ब्रीडिंग के हमें टाइप्स पढ़ने हैं कि ब्रीडिंग कितने टाइप्स से की जाती है, ठीक है। Inbreeding होती है और Outbreeding होती है, ठीक है। Inbreeding और Outbreeding दो टाइप की होती है। फिर Outbreeding को तीन सब टाइप में और डिवाइड किया जाता है, तो वो हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बोलते हैं कि हमने एक ए वेराइटी को बी वेराइटी के साथ क्रॉस किया और हमने प्रोड्यूस की एक सी वेराइटी, ठीक है। अब ये दो तरीके की ब्रीडिंग हो सकती है, मतलब हमने ए वेराइटी को हमने अपने मर्जी से, हमने ऐसा नहीं कि उनको नेचुरली क्रॉस करने दिया, हमने अपने मर्जी से कहीं से एक सुपेरियर ए वेराइटी लाई, ठीक है, सुपेरियर ए वेराइटी लाई, उसको सुपेरियर बी वेराइटी के साथ क्रॉस किया और सुपेरियर सी वेराइटी हमने प्रोड्यूस की, ठीक है। तो अब ये जो क्रॉसिंग है ये कितने तरीके की होती है, तो हमने बोला ये दो तरीके की होती है। कितने तरीके की होती है? दो तरीके। पहला है inbreeding, पहला हमने बोला inbreeding है, ठीक है। दूसरा हम बोल रहे हैं Outbreeding है, दूसरा हम बोल रहे हैं Outbreeding है, ठीक है, Outbreeding, ठीक है। तो ऐसे दो तरीके की क्रॉसिंग होती है ये। तो सबसे पहले हम inbreeding समझते हैं। What is inbreeding? The first one we understand inbreeding. अब inbreeding क्या होती है? Inbreeding में हम सबसे पहले तो एक cross breeding करते हैं। Cross breeding का मतलब क्या होता है कि हम दो जेनेटिकली अनरिलेटेड इंडिविजुअल को क्रॉस करते हैं। मान लेते हैं हमने क्रॉस ए किया, क्रॉस बी किया, बी के साथ ए को क्रॉस कर दिया, फिर इनके मान लेते हैं चार ऑफस्प्रिंग आए। कितने ऑफस्प्रिंग आए? ए बी सी डी, चार ऑफस्प्रिंग आए इनके, ठीक है। इसमें से ये दो मान लेते हैं मेल है, ये दो मान लेते हैं मेल है, और ये दो मान लेते हैं फीमेल है, ठीक है, ये फीमेल है। तो हमने क्या किया, यही मेल और फीमेल का क्रॉस कर दिया, मतलब ब्रदर सिस्टर का क्रॉस कर दिया जो जेनेटिकली रिलेटेड है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो जो जेनेटिकली बहुत ज़्यादा रिलेटेड है, अगर हम उन्हीं का क्रॉस कर देते हैं तो यहाँ पे हम ए के साथ सी का क्रॉस कर देते हैं, ए के साथ सी का क्रॉस कर देते हैं, देखो ए मेल है, सी फीमेल है, ठीक है, इसके साथ सी का क्रॉस कर देते हैं, और हम दूसरा क्रॉस कर देते हैं बी के साथ डी का क्रॉस कर देते हैं, ठीक है। तो इनसे जो ऑफस्प्रिंग आते हैं इनसे जो ऑफस्प्रिंग आते हैं, मान लो इनके भी दो ऑफस्प्रिंग आते हैं, एक आता है पी, एक आता है क्यू, ठीक है। पी मेल है, क्यू फीमेल है, ठीक है। वहाँ पे भी ऐसा ही सेम, यहाँ पे आता है आर और एस, ये भी मेल है और ये फीमेल है, ठीक है। आगे हम इनकी भी क्रॉसिंग कर देते हैं, ये भी भाई बहन है तो इनकी भी अगर हम जेनेटिकली सेम सेम क्रॉसिंग कर देते हैं ऐसे, तो ये जेनेटिकली रिलेटेड इंडिविजुअल हो गए। और इनका भी जो ऑफस्प्रिंग आएगा वो हम देखेंगे कि वो भी जो ऑफस्प्रिंग आएंगे दो, उनको भी हम साथ में क्रॉस करेंगे, मेल और फीमेल, इनको भी साथ में क्रॉस करेंगे। तो ये कितने जनरेशन के लिए हुआ, देखो पहला वाला जो था वो जेनेटिकली अनरिलेटेड क्रॉस था, ठीक है, मतलब ये दोनों ए और बी जो है ये दूसरे से अनरिलेट कर रहे हैं, मतलब इनके जीन्स रिलेटेड नहीं है, ठीक है, अनरिलेटेड ऑर्गेनिज्म है ये, ठीक है, ये अनरिलेटेड है। लेकिन इसके बाद जितने भी क्रॉस हुए उसमें देखो रिलेशन है, ठीक है, भाई बहनों के बीच में बहुत ज़्यादा जो जेनेटिकली रिलेटेड है, जिनका डीएनए बहुत ज़्यादा सिमिलर है, उनके बीच में क्रॉस हो रहा है, ठीक है। तो अब ये जो क्रॉस हुआ ये रिलेटेड इंडिविजुअल के बीच में हुआ, जेनेटिकली, जेनेटिकली रिलेटेड इंडिविजुअल के बीच में क्रॉस हुआ, रिलेटेड, ठीक है। तो ये भी जेनेटिकली रिलेटेड, ये भी जेनेटिकली रिलेटेड क्रॉस हुआ और ये भी जेनेटिकली रिलेटेड क्रॉस हुआ, ठीक है। तो ऐसे क्रॉस कितने जनरेशन के लिए हुआ मान लेते हैं, एक जनरेशन, दो जनरेशन, तीन जनरेशन, चार जनरेशन, ऐसे हम थ्री टू फोर जनरेशन के लिए बार बार inbreeding अगर करते जाएंगे, मतलब दो जेनेटिकली रिलेटेड इंडिविजुअल यानी भाई बहन के बीच में अगर क्रॉस करते जाएंगे तो उसको inbreeding बोला जाता है। उसको क्या बोला जाता है, inbreeding. उसमें सुपेरियर क्वालिटी को आइसोलेट करने की ताकत होती है। देखो अगर हमने बोला कि ये सुपेरियर मेल है ए वाला और ये फीमेल मिल्क अच्छा देती है, लेकिन मान लो इस ये बड़ी कमज़ोर है, थोड़ी सी कमज़ोर है, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, इसकी क्वालिटी अच्छी है मिल्क की, क्वालिटी यानी प्रोटीन अच्छा है मिल्क में, लेकिन ये कमज़ोर है तो कम मिल्क देती है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि वो जो कम मिल्क प्रोडक्शन का कैरेक्टर है उसको हटा देंगे, ठीक है। तो बार बार हम ऐसे वैरायटी को सिलेक्ट करेंगे जो हाई मिल्क देती है, उसी को क्रॉस करवाएंगे आगे, जो कम मिल्क देती है उसको क्रॉस नहीं करवाएंगे, ठीक है। तो ऐसे वैरायटी को आगे बढ़ाया जाता है, यानी सुपेरियर कैरेक्टर को आइसोलेट करने में हेल्प होती है, ठीक है। हम बोलेंगे सुपेरियर कैरेक्टर को, सुपेरियर कैरेक्टर को, सुपेरियर कैरेक्टर्स को आइसोलेट किया जाता है, इस मदद से आइसोलेट किया जाता है। मतलब एक ब्रीड ऐसी डेवलप की जाती है जिसमें सिर्फ सुपेरियर कैरेक्टर हो, ठीक है। तो एक जनरेशन, दो जनरेशन, तीन जनरेशन तक हम सिर्फ inbreeding करते रहते हैं, ठीक है। तो समझते हैं एक बार फिर से inbreeding को थेरी से, ठीक है। तो थेरी हमारी क्या बोलती है, हमारी बोलती है दैट इज थेरी, दो मिनट इसको थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, हाँ। तो inbreeding थ्योरी हमारी क्या बोलती है, it involves breeding of closely related individual for four to six generation. देखो बोला है कि क्लोजली रिलेटेड इंडिविजुअल यानी भाई बहन के बीच में, ये जो हम देख रहे हैं ना, ये पहले वाले अनरिलेटेड थे, लेकिन इसके बाद देखो ये हम देख रहे हैं क्लोजली रिलेटेड है ए और सी, ठीक है, ए और सी क्लोजली रिलेटेड है, बी और डी क्लोजली रिलेटेड है, भाई बहन है, ठीक है। इनके बीच में क्रॉस किया गया, ये एक जनरेशन हुआ, फिर उनके बच्चे हुए, उनके बीच में क्रॉस किया गया, फिर उनके बच्चे हुए उनके बीच में क्रॉस किया गया। तो ये जेनेटिकली रिलेटेड इंडिविजुअल के बीच में क्रॉस किया जाता है फॉर फोर टू सिक्स जनरेशन, ठीक है। इसके वजह से क्या होता है, inbreeding increases the homozygosity. Homozygosity यानी जो बेस्ट कैरेक्टर है वो होमोजाइगस कंडीशन में आ जाते हैं। होमोजाइगस यानी उसमें अब वही कैरेक्टर शो होंगे पर्टिकुलर, ठीक है। तो इसे यहाँ पे हमें एक बेस्ट कैरेक्टर की होमोजाइगोसिटी मिलती है और जो खराब कैरेक्टर है जो हमें नहीं चाहिए उसको हम क्रॉस ही नहीं करवाते। ऐसी ब्रीड, ऐसी, ऐसा मान लेते हैं ये ऑफस्प्रिंग आया एस, ठीक है, ये जो ऑफस्प्रिंग आया एस, ये एस ऑफस्प्रिंग में कोई अच्छा कैरेक्टर नहीं है, हमारे कोई फायदे के कैरेक्टर इसमें नहीं है, तो हम इसको छोड़ देंगे, इसको क्रॉस ही नहीं कराएंगे कभी, हम आर वाले को क्रॉस कराएंगे आगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम अच्छे कैरेक्टर को आगे लेके जाते हैं और जो खराब कैरेक्टर होते हैं जो हमें नहीं चाहिए उसको हम पीछे छोड़ देते हैं, ठीक है। तो होमोजाइगोसिटी इससे इंक्रीज होती है, पहला पॉइंट, ठीक है। ये आपको नीट एम एच टी सी टी में याद रखना है कि inbreeding से होमोजाइगोसिटी आती है, inbreeding से होमोजाइगोसिटी आती है, याद रखना है, ठीक है। दूसरा हम बात करते हैं inbreeding से प्योर लाइन भी प्रोड्यूस होती है। होमोजाइगोसिटी आएगी मतलब क्या प्रोड्यूस होगी, प्योर लाइन। होमोजाइगस का मतलब ये होता है प्योर, ठीक है, उस पर्टिकुलर कैरेक्टर के लिए वो प्योर होगा, ठीक है, ऑफ एनिमल्स, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये कुछ पॉइंट्स है जो कि नीट एम एच टी सी टी पे कंसेप्ट आते हैं, तो आपको याद रखना है कि inbreeding से होमोजाइगोसिटी आती है, inbreeding से प्योर लाइंस आती है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं inbreeding is helpful in the elimination of harmful recessive trait. मैंने क्या बोला कि ये जो एस है इसमें हमारे कोई काम का कैरेक्टर नहीं है, मतलब सारे रेसेसिव ट्रेट है, कोई काम के कैरेक्टर नहीं है, तो इसको हम एलिमिनेट कर देते हैं। तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि inbreeding के वजह से एलिमिनेशन होता है रेसेसिव जीन्स का, रेसेसिव ट्रेट का, जो काम के नहीं है उसको हम एलिमिनेट कर देते हैं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको again NEET M H T C T point of view से इंपॉर्टेंट है। ये तीन पॉइंट जो है NEET M H T C T point of view से इंपॉर्टेंट है कि inbreeding से होमोजाइगोसिटी हम ला सकते हैं, inbreeding से प्योर लाइन हम बना सकते हैं, inbreeding से रेसेसिव जीन्स को हम निकाल के एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। और सुपेरियर जीन को हम आगे भेजेंगे। देखो एक्यूमुलेशन ऑफ सुपेरियर जीन यानी सुपेरियर जीन को आगे भेजते जाएंगे अगली अगली जनरेशन में, उसी वेराइटी का क्रॉस करेंगे। देखो ना, हम उसी वेराइटी का क्रॉस कर रहे हैं, यहाँ पे समझाता हूँ मैं, हम उन्हीं वेराइटी का क्रॉस कर रहे हैं जिन वेराइटी में हमें फायदा दिख रहा है, हम उस वेराइटी का क्रॉस नहीं कर रहे जहाँ पे हमें फायदा नहीं दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे हमें फायदा नहीं दिख रहा है, ये एस वाले इसमें हमें फायदा नहीं दिख रहा है, तो ये क्रॉस हम नहीं करवा रहे हैं। हालांकि हमको आर में, पी में, क्यू में फायदा दिख रहा है तो हम ये क्रॉस करवा रहे हैं। तो सुपीरियर कैरेक्टर को हम आगे फॉरवर्ड कर रहे हैं और जो इंफीरियर रेसेसिव कैरेक्टर है उसको हम आगे फॉरवर्ड नहीं कर रहे, ठीक है। Inbreeding हैज डीमेरिट, एक इसका डीमेरिट या ड्रॉबैक है, अगर हम बार बार inbreeding करते रहते हैं तो ये एनिमल की फर्टिलिटी को रिड्यूस कर देता है। It reduces the fertility and productivity of the animal, ठीक है। मतलब आपने inbreeding को एक बार किया, देखो मैंने बोला ए और बी को हमने क्रॉस किया, दो मिनट जरा इसको चेक कर लेते हैं आपको दिखेगा या नहीं, हाँ दिखेगा, ठीक है। तो हम बोल रहे हैं हमने ए को बी के साथ क्रॉस किया, ठीक है, हमने ए को बी के साथ क्रॉस कर दिया, ठीक है, अलग कलर यूज करते हैं, ए और बी के साथ क्रॉस कर दिया तो हमारा सी जो आया, सी और डी आया, ठीक है, दो ऑफस्प्रिंग आए मान लेते हैं। सी और डी जो है भाई बहन है, मेल और फीमेल, इनको भी हमने क्रॉस कर दिया। फिर पी और क्यू आया, ठीक है, इनको भी, ये भी मेल है ये फीमेल है, ठीक है, इनको भी क्रॉस कर दिया। आर एस आया, इनको भी क्रॉस कर दिया। एस टी आया, इनको भी क्रॉस कर दिया। यू वी आया, ठीक है। तो ये कितने जनरेशन के लिए हमने क्लोज क्रॉस किया है, क्लोज रिलेशन वाले भाई बहन के बीच में, एक दो, ठीक है, तीन चार पाँच, ठीक है, ऐसे बहुत सारे जनरेशन के लिए हम जब क्रॉस करते हैं तो एक टाइम ऐसा आता है, एक टाइम ऐसा आता है सबसे लास्ट लास्ट में यहाँ पे एक टाइम ऐसा आता है जब इनकी फर्टिलिटी रिड्यूस हो जाती है। इनकी फर्टिलिटी क्या हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है, फर्टिलिटी रिड्यूस हो जाती है। फर्टिलिटी रिड्यूस होना यानी वो आगे रिप्रोडक्शन नहीं कर सकते, ठीक है, फर्टिलिटी रिड्यूस हो जाती है। इसको हम बोलते हैं inbreeding depression. इसको क्या बोला जाता है, inbreeding depression. यहाँ लिखते हैं इसको, इसको inbreeding depression बोलते हैं, inbreeding, inbreeding depression, क्योंकि ये किसके वजह से आया है, inbreeding करने की वजह से आया है, बार बार inbreeding की उसके वजह से आया है inbreeding depression, ठीक है। तो आपको ये लिख लेना है, बुक के नीचे आपको ये लिख लेना है, inbreeding depression क्या होता है, आपको इसको अच्छे से लिख लेना है, ठीक है। तो ये inbreeding depression इसके वजह से आता है। चलो ठीक है, तो ये हो गया हमारा यहाँ तक inbreeding के बारे में। अब हम बात करते हैं outbreading के बारे में, जो कि हमारे नेक्स्ट पेज पे हमको देखने को मिलता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट पेज पे जाते हैं और outbreading के बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। अब outbreading क्या है? Outbreading में हम बोलते हैं कि दो जेनेटिकली अनरिलेटेड इंडिविजुअल को हम क्रॉस करवाते हैं। हम कैसे इंडिविजुअल को क्रॉस करवाते हैं? जेनेटिकली अनरिलेटेड इंडिविजुअल का हम क्रॉस करवाते हैं, ठीक है। तो जेनेटिकली अनरिलेटेड इंडिविजुअल यानी जो भाई बहन नहीं है, जो एक दूसरे से बिल्कुल ही डिफरेंट है, वो ऐसे इंडिविजुअल का हम क्रॉस करवाते हैं, ठीक है। It involves the breeding of unrelated animal. Unrelated यानी जिनके जीन्स एक दूसरे से मैच नहीं कर रहे, ठीक है, जो भाई बहन नहीं है, जो दूर दूर का नाता उनका कोई नहीं है, ठीक है। तो ऐसे दूर दूर के दो अनरिलेटेड इंडिविजुअल को, लेकिन वो सेम ब्रीड के हो सकते हैं, अलग ब्रीड के हो सकते हैं, अलग स्पीशीज के भी हो सकते हैं, ठीक है, वो देखेंगे। तो inbreeding outbreading हम क्या बोलते हैं, it involves breeding of unrelated animal. देखो पहले वाले में हमने बोला था inbreeding में it involves the breeding of related animal. Related का मतलब है जेनेटिकली रिलेटेड, जिनके जीन्स सेम है, जो कि भाई बहन है। यहाँ पे हम ऐसा नहीं कर रहे, जो कि दूर दूर के एनिमल है, जिनके बिल्कुल भी जेनेटिक सेम नहीं है, ऐसे दो एनिमल को हम क्या करवा रहे हैं, क्रॉस करवा रहे हैं, ठीक है। Next, the animal may be of the same breed. देखो एनिमल हो सकता है वो सेम ब्रीड का हो, एनिमल हो सकता है वो डिफरेंट ब्रीड का हो, या एनिमल हो सकता है कि वो हम देखते हैं डिफरेंट स्पीशीज का हो, सेम ब्रीड का भी हो सकता है, डिफरेंट ब्रीड का भी हो सकता है, डिफरेंट स्पीशीज का भी हो सकता है। देखो तो यहाँ पे हम बोलते हैं having no common ancestor for four to six generation. तो इनके कॉमन एंसेस्टर कॉमन नहीं है चार से छह जनरेशन के लिए, मतलब उनका दूर दूर तक कोई नाता नहीं है, ठीक है, उनका दूर दूर तक कोई नाता नहीं है। अगर इनके कॉमन एंसेस्टर होते चार से छह जनरेशन के लिए तो हम बोलते कि ये inbreeding का ही टाइप होता, क्योंकि इनके एंसेस्टर कॉमन है तो इनके जीन्स भी कॉमन होते, सेम होते, और रिलेटेड इंडिविजुअल का क्रॉस inbreeding बोला जाता है, ठीक है। तो एंसेस्टर छः से चार से छः जनरेशन के लिए, दादा परदादा के जमाने के लिए चार से छः जनरेशन के लिए एंसेस्टर इनके कॉमन नहीं है, मतलब ये दूसरे एक दूसरे से पूरे पूरे डिफरेंट है, और जब इनको क्रॉस कराते हैं तो इसको outbreading बोलते हैं, ठीक है।
Outbreeding के आप तीन टाइप आते हैं। पहला टाइप आता है दैट इज outcrossing, दूसरा आता है cross breeding और तीसरा आता है interspecific hybridization, ठीक है। अब यहाँ पे एक गलती हुई है कि outcrossing का डेफिनेशन और इंटरस्पेसिफिक का डेफिनेशन, दोनों का डेफिनेशन सेम दिया है, ठीक है। हालांकि ये दोनों चीजें अलग अलग है, ठीक है। Outcrossing में बोला है कि देखो outcrossing ये तो पूरा पूरा डिफरेंट दिया है, इट इज मेरे ख्याल से ये रॉन्ग डेफिनेशन या रॉन्ग कंसेप्ट दिया है बुक में, ठीक है। It involves breeding between the animals of different species. यहाँ पे बोला है दो अलग अलग स्पीशीज में क्रॉस हो रहा है, ठीक है। अलग अलग स्पीशीज के क्रॉस को हम interspecific hybridization बोलते हैं। यहाँ पे भी वही बोला है, it is also known as interspecific hybridization, ठीक है। दो अलग अलग स्पीशीज के क्रॉस को interspecific hybridization बोलते हैं, ये सही है, लेकिन ये इसका डेफिनेशन interspecific hybridization का डेफिनेशन है, outcrossing का डेफिनेशन ये नहीं है, ठीक है। उसका डेफिनेशन क्या है वो देखेंगे। It also known as interspecific hybridization. Outcrossing helps to remove the inbreeding depression, ये सही है। Outcrossing यूज किया जाता है to helps to remove inbreeding depression. Inbreeding depression को हटाने के लिए outcrossing यूज किया जाता है। अब देखो मैंने बोला ये outcrossing का डेफिनेशन इतना नहीं है, ये जो है ये outcrossing के डेफिनेशन में फिक्स नहीं बैठता है। क्यों नहीं बैठता है? क्योंकि ये interspecific hybridization का डेफिनेशन है। तो एक्चुअली outcrossing का डेफिनेशन क्या है, outcrossing का डेफिनेशन हम समझते हैं थोड़ा सा इसको, ठीक है। चलो तो outcrossing का डेफिनेशन हम लोग समझते हैं। तो outcrossing का डेफिनेशन हमको क्या बोलता है, इसको यहाँ पे outcrossing के डेफिनेशन में हमको बोला जाता है कि outcrossing क्या है कि सेम ब्रीड के बीच में क्रॉस हो रहा है, ठीक है। तो cross breeding, cross breeding या हम बोल सकते हैं ब्रीडिंग बिटवीन, हम बोल सकते हैं यहाँ पे ब्रीडिंग बिटवीन, अरे यार, ठीक है। तो यहाँ पे हम बोलेंगे outcrossing की डेफिनेशन को outcrossing, outcrossing ये डेफिनेशन आप लिख लीजिएगा बुक में। Outcrossing क्या है, that is breeding between, breeding between individuals of, individuals of same breed, ठीक है, same breed but, but their ancestors are unrelated for 4 to 6 generation, but their ancestor are unrelated, unrelated और they do not have common ancestor for 4 to 6 generation, ठीक है। तो हम ऐसा बोलेंगे they do not have, but they do not have ancestor common for 4 to 6 generation, ठीक है, but they do not have, do not have ancest-, common ancestor, common ancestor गलत हो गया, ancestor for four to six generation, ठीक है, जनरेशन। तो यहाँ पे हम क्या बोलना चाहते हैं, हम बोल रहे हैं कि ब्रीडिंग सेम ब्रीड में ही हो रही है, जैसे ए जो है और बी जो है ये सेम ब्रीड के दो एनिमल है, ठीक है। ए हम मान लेते हैं काऊ है और बी हम मान लेते हैं बुल है, मतलब सेम ब्रीड है, ठीक है। सेम ब्रीड के एनिमल को हम क्रॉस करवा रहे हैं, लेकिन ये इनके एंसेस्टर बिल्कुल भी रिलेटेड नहीं है, मतलब ये दोनों जेनेटिकली रिलेटेड नहीं है, ठीक है। इनके एंसेस्टर कॉमन नहीं है चार से छः जनरेशन के लिए, मतलब ये पूरे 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 जेनेटिकली अनरिलेटेड है। ये क्या है, जेनेटिकली अनरिलेटेड एनिमल्स है, जेनेटिकली अनरिलेटेड है, अनरिलेटेड, ठीक है। तो यहाँ पे हम बोलेंगे जो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होगा वो हम देखेंगे कि outcrossing का रिजल्ट होगा, ठीक है। और outcrossing किया जाता है बिकॉज inbreeding depression को अवॉइड किया जा सके। जैसे हमने बोला, हमने चार से छः जनरेशन के लिए inbreeding किया, हमने मान लेते ए और बी का हमने inbreeding किया, ठीक है। inbreeding करने के बाद ये जो आए, ये दोनों भाई बहन आए पी क्यू, इनका भी क्रॉसिंग किया, ठीक है, आई आर एस, ठीक है, इनका भी क्रॉसिंग किया, आई एस टी, ठीक है, दो इंडिविजुअल आए, ये सारे इंडिविजुअल है। तो ये पहला inbreeding हुआ हमारा, ये दूसरा हुआ, ये तीसरा हुआ। मान लेते हैं इनमें inbreeding depression आ गया, मान लेते हैं इनमें inbreeding depression आ सकता है, आ सकता है इन द सेंस इनकी फर्टिलिटी लूज हो सकती है। तो हम क्या करेंगे, एक बार outcrossing कर देंगे, एक बार outcrossing करेंगे यानी इसको किसी और ही, यानी इसको जेड इंडिविजुअल से क्रॉस कर देंगे, जेड इंडिविजुअल जो कि बिल्कुल जेनेटिकली अनरिलेटेड है। अब इसके जीन और इसके जीन मैच नहीं कर रहे, ठीक है, जेड और एस के जीन अब मैच नहीं कर रहे, जेड के जीन और एस के जीन अब मैच नहीं कर रहे। तो अब इन जब का इन जब इनका क्रॉसिंग होगा तो इसको हम बोलेंगे outcrossing. Outcrossing same breed का है लेकिन ये जेनेटिकली अनरिलेटेड है। तो अब जब ऐसा क्रॉस करते हैं, जेड और एस का क्रॉस करके मान लेते हैं यू और वी दो इंडिविजुअल आए, ठीक है, तो अब इनकी फर्टिलिटी कायम रहेगी, फर्टिलिटी कायम रहेगी मतलब फर्टिलिटी लूज नहीं होगी। तो फर्टिलिटी लूज होने को ओवर फर्टिलिटी फर्टिलिटी को लूज होने से रोका जा सकता है कि अगर हम बहुत सारे inbreeding के बाद एक outcrossing कर दे, एक outcrossing, एक outbreeding कर दे, ठीक है, एक outcrossing अगर हम कर देते हैं, बहुत सारे inbreeding के बाद एक outcrossing अगर हम कर देते हैं तो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है, ठीक है, inbreeding depression का। तो यहाँ पे फिर से समझते हैं, देखो outcrossing की डेफिनेशन आपको समझ गई, ये एक डेफिनेशन थोड़ी सी रॉन्ग है मेरे ख्याल से, थोड़ी सी क्या पूरी पूरी रॉन्ग है, ठीक है, सिर्फ यही सही है इसमें, outcrossing helps to remove inbreeding depression. Outcrossing के वजह से inbreeding depression को हम रिमूव कर सकते हैं, ठीक है, जो कि हम देख रहे थे inbreeding में आता था, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं cross breeding. देखो पहला हमने बोला कि यहाँ पे जो दो इंडिविजुअल है उनके बीच में क्रॉस हो रहा है वो जेनेटिकली अनरिलेटेड होने चाहिए। अब अनरिलेटेड या तो सेम स्पीशीज के हो सकते हैं, सेम ब्रीड के हो सकते हैं, हमने बोला, देखो हमने बोला या तो सेम ब्रीड के हो सकते हैं, तो सेम ब्रीड वाला एग्जाम्पल हमने लिख लिया outcrossing. अगर वो डिफरेंट ब्रीड के होंगे, ठीक है, अगर दो इंडिविजुअल को हम क्रॉस कर रहे हैं, अगर हम दो इंडिविजुअल को क्रॉस कर रहे हैं, क्रॉस ए क्रॉस बी, ठीक है, ए को बी के साथ क्रॉस कर रहे हैं, बट मान लेते हैं ये एक ब्रीड का है, जैसे ही इसकी ब्रीड एक है काऊ की, ठीक है, काऊ की मान लेते हैं इसकी सिंधी ब्रीड है, ठीक है, और इसकी सहीवाल ब्रीड है, तो दोनों की ब्रीड अलग अलग है, ठीक है। अब दोनों अलग अलग ब्रीड को जब हम क्रॉस करेंगे तो जो बीच में वाला दूसरा कोई काऊ आएगा तो उसको हम बोलेंगे दैट इज ये इंटर ब्रीडिंग, मतलब ये cross breeding है, ठीक है। वैसे डॉग्स में किया जाता है, डॉग्स में मान लेते हैं एक जर्मन शेफर्ड की ब्रीड है और जर्मन शेफर्ड को हम बुलडॉग की ब्रीड के साथ क्रॉस कर देते हैं, तो जर्मन शेफर्ड और बुलडॉग की ब्रीड अगर क्रॉस ब्रीड होंगी तो कोई दूसरा ही डॉग टाइप हमको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हम ऐसे बहुत सारे क्रॉस देखते हैं हमारे घर के आसपास, जो बहुत अच्छे ब्रीड के डॉग्स होते हैं उनका क्रॉस कभी-कभी हमारे गावरानी डॉग्स के साथ हो जाता है, जो नॉर्मल डॉग्स होते हैं ना, तो एक अलग ही वैरायटी, एक अलग ही ब्रीड हमको देखने को मिलती है, ठीक है। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि ये cross breeding होता है। Cross breeding क्या है? Cross breeding में हम देखते हैं दो अलग अलग, दो डिफरेंट ब्रीडिंग ब्रीड के इंडिविजुअल का क्रॉस होता है। It involves the breeding of superior male of one breed with the superior female of the another breed, ठीक है। तो हम सुपेरियर मेल चूज करते हैं एक ब्रीड का और सुपेरियर फीमेल चूज करते हैं दूसरे ब्रीड का और दोनों का क्रॉस करवाते हैं, ठीक है। By crossing, by cross breeding new animal breed is desirable character are develop, ठीक है। तो देखो बाय cross breeding, अगर ये cross breeding हम करते हैं तो हमें एक न्यू डिजायरेबल ब्रीड मिलती है जिसमें हमारे सारे डिजायरेबल कैरेक्टर होते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल दिया है इसका, ये नीट में mht CET में बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल दिया है, इसको मैं ग्रीन कलर से कर देता हूँ। एग्जाम्पल है हिजारडेल। हिजारडेल एक, एक ईव की शिप है, शिप की ब्रीड है, ठीक है। तो शिप की ब्रीड होती है Hisardale, a new breed of sheep, ठीक है। ये डेवलप हुई है by crossing of Bikaneri ewes and Merino rams of Punjab, ठीक है। तो ये आपको नीट में पूछा जा सकता है, mht CET में पूछा जा सकता है कि कौन सी वो एक क्रॉस ब्रीड डेवलप हुई है जो कि शीप की क्रॉस ब्रीड है, ठीक है। और अगर क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा, जा सकता है कि हिजारडेल ये जो क्रॉस ब्रीड है ये कौन से दो ब्रीड के क्रॉसिंग से प्रोड्यूस हुई है, तो आपको याद होना चाहिए बीकानेरी ईव्स और मरीनो रैम्स दोनों का क्रॉसिंग हुआ है तब जाके हिजारडेल की ब्रीड आई है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं interspecific hybridization. Interspecific देखो हमने अब दो तरीके देख लिया, हमने पहला तरीका देख लिया, दो मिनट उसको थोड़ा और बड़ा करते हैं, ठीक है। तो हमने पहला तरीका देख लिया, फर्स्ट तरीका हमने क्या देखा, फर्स्ट हमने देखा कि भाई फर्स्ट हमने देखा कि सेम ब्रीड के दो एनिमल, Outbreeding हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। Outbreeding में हमने पहले देखा सेम ब्रीड के दो एनिमल क्रॉस कर सकते हैं, सेम ब्रीड के, पहला तो हमने ये देख लिया, ठीक है। सेम ब्रीड के अगर क्रॉस करते हैं जो कि अनरिलेटेड होते हैं तो उसको outcrossing बोलते हैं, outcrossing, ठीक है। दूसरा हम बोल सकते हैं कि डिफरेंट ब्रीड के क्रॉस कर सकते हैं, डिफरेंट ब्रीड, डिफरेंट ब्रीड के दो एनिमल अगर क्रॉस करते हैं तो इसको cross breeding बोलते हैं, cross breeding, ठीक है। और तीसरा हम अभी देख रहे हैं दैट इज डिफरेंट स्पीशीज के अगर दो इंडिविजुअल क्रॉस करेंगे, ठीक है, डिफरेंट स्पीशीज, डिफरेंट स्पीशीज के दो इंडिविजुअल अगर क्रॉस करते हैं तो इसको बोलते हैं interspecific hybridization, interspecific hybridization, ठीक है। तो ये हमको देखने को मिलता है दैट इज हॉर्स और डोंकी में हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है, हॉर्स और डोंकी में हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है। तो हॉर्स और डोंकी में हमको क्या देखने मिलता है, हम देखते हैं कि फीमेल हॉर्स और मेल डोंकी का जब क्रॉस होता है, ध्यान दो, फीमेल हॉर्स का, फीमेल हॉर्स और मेल डोंकी का जब क्रॉस होता है, मेल डोंकी, तो यहाँ पे प्रोड्यूस होता है म्यूल। म्यूल यानी खच्चर, जिसमें गधे के भी कैरेक्टर होते हैं, डोंकी के, और घोड़े के भी कैरेक्टर होते हैं, यानी हॉर्स के, ठीक है। वैसे ही अगर हम इसका रेसिप्रोकल कर दे, उल्टा कर दे, ठीक है, अगर हम ले ले मेल, मेल हॉर्स, अगर हम लेते हैं मेल हॉर्स और फीमेल डोंकी, ठीक है, फीमेल डोंकी अगर हम लेते हैं तो ऐसे में हमको क्या मिलता है, ठीक है, ऐसे में हमको मिलता है यहाँ पे हिन्नी। हिन्नी में भी दोनों कैरेक्टर होते हैं, दैट इज गधा और घोड़ा, ठीक है, लेकिन वो डिफरेंट होते हैं थोड़े, म्यूल थोड़ा ज़्यादा ताकतवर होता है देन हिन्नी, ठीक है, इसलिए म्यूल को यूज़ किया जाता है। म्यूल में घोड़े की पावर भी होती है, घोड़े के स्पीड से वो भाग सकता है और गधे जितना वजन ढो सकता है, ठीक है, तो इसीलिए हम म्यूल प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। बट ये स्टराइल होते हैं, ये दोनों के दोनों जो है, ये दोनों के दोनों जो है, ये और ये, ये स्टराइल होते हैं, मतलब आगे रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते, दे आर स्टराइल, ठीक है, they are sterile animal, sterile है मतलब आगे रिप्रोड्यूस ये नहीं कर सकते, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट ऐसे ही टाइगोन और लाइगर का भी होता है। टाइगोन, टाइगोन जो है, टाइगोन ये दो एनिमल के कॉम्बिनेशन से बनता है, जिसमें मेल टाइगर होता है, मेल टाइगर और फीमेल लायन। तो टाइगर और लायन अलग अलग स्पीशीज है और इनका क्रॉस होता है, ठीक है, तो टाइगॉन प्रोड्यूस होता है। वैसे ही लाइगर प्रोड्यूस होता है, लाइगर, लाइगर में मेल लायन होता है, मेल होता है लायन और फीमेल होती है टाइगर, फीमेल टाइगर, ठीक है। तो ये सारे के सारे हमारे interspecific hybridization के एग्जाम्पल है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे पूरा पूरा animal breeding पढ़ लिया। हमने सबसे पहले पढ़ा animal breeding में कि भाई animal breeding में ब्रीड क्या होते हैं। तो ब्रीड में हम देखते हैं कि जो एनिमल का फीचर सेम होता है, कैरेक्टरिस्टिक सेम होता है, कॉन्फ़िगरेशन सेम होता है, उनको हम ब्रीड बोलते हैं, जो कि कॉमन डिसेंडेंट से आते हैं, ठीक है। दूसरा हम बोलते हैं कि ब्रीडिंग क्या होती है, हम दो सुपेरियर वैरायटी को सिलेक्ट करके उनको क्रॉस करते हैं और अपने डिजायरेबल वैरायटी का ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करते हैं, जिसको हम बोलते हैं दैट इज ब्रीडिंग, ठीक है, ठीक है। अब ये जो ब्रीडिंग है ये हम क्यों करते हैं, ये हमें हाई प्रोडक्टिविटी चाहिए इसलिए करते हैं, ठीक है, हाई मिल्क मीट प्रोडक्टिविटी वगैरह चाहिए इसलिए करते हैं। दूसरा, हमें जो भी प्रोडक्ट मिल रहे हैं एनिमल से, जैसे वूल, मिल्क वगैरह, तो इनकी क्वांटिटी और क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए इसलिए करते हैं, ठीक है। अब इसमें कितने टाइप हमने पढ़े, पहले हमने पढ़ा inbreeding. Inbreeding को दो जेनेटिकली रिलेटेड इंडिविजुअल के बीच में क्रॉस किया जाता है, जैसे भाई बहन, भाई भाई बहन का क्रॉस किया जाता है, ठीक है। तो ये चार से छह जनरेशन के लिए होता है, और जब ये होते रहता है तो एक टाइम ऐसा आता है कि उनमें फर्टिलिटी लूज हो जाती है, और वो लूज होने को हम inbreeding depression बोलते हैं। अगर उसको ओवरकम करना है, अगर उसको होने से रोकना है तो हमें एक आउट क्रॉसिंग करनी पड़ेगी। आउट क्रॉसिंग यानी सेम ब्रीड के दो जेनेटिकली अनरिलेटेड इंडिविजुअल का क्रॉस, ठीक है, सेम ब्रीड के होने चाहिए, जेनेटिकली अनरिलेटेड होने चाहिए, उनका क्रॉस करेंगे तब वो आउट क्रॉसिंग जो है उसके वजह से inbreeding depression को ओवरकम किया जा सकता है, ठीक है। आउट क्रॉसिंग हो गया। अब cross breeding में हमने देखा दो अलग अलग ब्रीड के एनिमल, अब ब्रीड ही अलग है तो जेनेटिक्स तो अलग होंगे, ठीक है। अब इनका क्रॉस अगर हम करते हैं तो उसको cross breeding बोलते हैं। एग्जाम्पल हिजारडेल एक शीप की वेरायटी है जो कि मरीनो रैम्स और बीकानेरी ईव्स को क्रॉस करके बनाई गई है, आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट हम बोलते हैं interspecific. Interspecific hybridization में दो अलग अलग स्पीशीज के बीच में क्रॉस किया जाता है, जैसे कि डोंकी और डोंकी और हॉर्स के बीच में, ठीक है। Such breeding is not always successful हम बोलते हैं। म्यूल प्रोड्यूस होता है इसमें, ठीक है, और म्यूल हॉर्स और डोंकी के क्रॉस से प्रोड्यूस होता है, और ये जो म्यूल होता है ये स्टराइल होता है, ठीक है। वैसे ही अगर हम देखते हैं कि अगर हम हॉर्स को मेल लेते हैं और डोंकी को फीमेल लेते हैं तो हिनी प्रोड्यूस होती है, ठीक है। और टाइगर और लाइगन, लाइगर और टाइगोन का भी एग्जाम्पल हमने शेयर किया, ठीक है। आई होप ये video lecture जो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे ही वीडियोस के साथ बने रहिए, खुश रहिए, जिंदगी के मजे लेते रहिए। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।